अब चर्चा ये नहीं होगी कि कौन जितेगा चर्चा ये होगी कि भाजपाद दो तिहाई बहुमत लेगा कि दो तिहाई बहुमत के कम रहेगा कि इसलिए वह सी एम्ज पूर्ची के लिए नहीं लड़ रहे हैं कि जो अंदर गुप्तम गुप्ति चल रही ने कपड़ा पाड़ काम चल रहा है ना वो तो दोनों नेता तो अपने अपने बेचों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं कि आगे किसको मिलेगा कॉंग्रेस के पास सिर्फ जूठी गोषणा को का पॉंपोजी बच गया है कॉंग्रेस के नेता फिल्मी है कॉंग्रेस योंगे डायलोग भी फिल्मी है कॉंग्रेस मतलब राजी में हजारों करोर के कॉंग्रेस मतलब राजी में अपराजियों का बोग बाला है कॉंग्रेस बतलब राज्ज में गरीब हों से कॉंग्रेस के दो नेताओं के बीच कपड़े फ़ार्दे की कॉंपिटिशन चल रहा है मत्रप्रदेश का पर्चम लेहराना कॉंग्रेस के पस्क्री पाफ से कि मेरे परिवार जनों कि MP में भाजपा के समर्थन में चल रही यह आंधी अद्भूत है जो लोग दिल्ली में बैठ करके गुणा भाग करते रहते न वह आज उनका हिसाब कताब बदल जाएगा अब चर्चा यह नहीं होगी कि कौन जितेगा चर्चा यह होगी कि भाजपा दो तिहाई बहुमत लेगा कि दो तिहाई बहुमत के कम रहेगा यह बाजपाई है जिसने MP को अगरिकल्टर में इतना आगे बढ़ाया यह भाजपाई है जिसने MP को रोड और रेल नेटवर्क में तना आगे बढ़ाया यह भाजपाई है जिसने MP में आउद्यों की विकास किया इसे आउद्धिनिक शिक्षा का हब बनाया इसलिए MP के लोग भाजपापर अटूट विश्वास करते हैं और भाजपापर मद्यपदेश का यह भरोसा तब से है जब देश में भाजप को बहुत कम लोग जानते थे आज तो भाजपा दुनिया का सबसे बड़ा राज़नेतिक डल है आज केंद्र में करीब दस साल से भाजपा की सरकार है वो भाजपा सरकार जिसने भारत को बिश्व में पांचमें नंबर की आर्थिक शक्ति बना दिया वो भाजपा सरकार जिसने कोरोना के इतने बड़े महाव संकट से उसमें देश को पिछड़ने नहीं दिया वो भाजपा सरकार जिसके कारकाल में देश ने चंद्रमा पर अपना जंडा गाड़ा आज भारत के गवरो को नई बुलंदी मिली है नई पहचान मिली है और इसमें मद्य प्रदेश का भी बहुत बड़ा योगदान है और इसलिए लोग आज कहते हैं कि MP के मन में और मोधी के मन में इसलिए MP कर रहा है एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर मेरे परिवार जनों देश हो या फिर हमारा मद्य प्रदेश कॉंग्रेस के पास सिर्फ जूठी गोशना को का भॉंपो ही बच गया है मद्य प्रदेश के विकास के लिए फोस रोड में क्या होगा यह कॉंग्रेस को पता तक नहीं है इतनी दूर की कॉंग्रेस सोच ही नहीं सकती कॉंग्रेस के नेता फिल्मी है कॉंग्रेस के डायलोग भी फिल्मी है इसकि गोशनाएं भी फिल्मी है और जब किरदार फिल्मी है तब सीन भी तो फिल्मी होगा यहां कॉंग्रेस के दो नेताओं के बीच कपड़े फ़ाड़ने की कॉंपिडिशन चल रहा है और अभी तो यह फिल्म का ट्रेलर है यह अपने अपने चेलों को बताते हैं कि एक बार अगर मोका मिल गया ना जो उसके बाद वो खुद के तो फाड़ेंगे आपके भी फाड़ेंगे तीन दिसंबर को भाजपा की जीत के बाद यहां कॉंग्रेस की असली पिक्चर दिखेगी कॉंग्रेस की असली सिर्फ उटबल होगी अभी तो प्रेक्टिक चल रही है साथ क्यों कॉंग्रेस की आपसी लड़ाई में हमें एक बात कभी भी भूलनी नहीं है आप याद रखिए यह जो आपस में गुत्थम गुत्ता है न एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे न जहां भी उनका मुका बिला है न उन्होंने जंता के ही कपड़े फाड़ दिये हैं और इसलिए इनको अवसर देना ये बहुत बड़ा संकट होता है मेरे प्यारे परिवार जुनों आप राजस्तान और चत्तिस गड़ में देखिए पांच साल तक इनोंने इन राज्यों का क्या हाल कर दिया है कॉंग्रेस मतलब राज्य में हजारों करोड के गोटाले कॉंग्रेस मतलब राज्य में अपराधियों का बोल बाला कॉंग्रेस मतलब राज्य में गरीबों से विश्वासगार कॉंग्रेस मतलब राज्य में दलीतों पिछडों आदिवासियों पर अप्त्याजार ऐसे ही काम उनके चरीतरे में बन गए उनके स्वभाओं बन गए उनके खुन का हिस्सा बन गए आप जानते हैं कि हां के कॉंग्रेस के शिर्थनेता अपस में क्यों लड़ रहे हैं यह सीएम की कुर्शी के लिए नहीं लेकिन वो उन्हें पता है उनकी दाल यहां गलने वाली नहीं है इसलिए वो सीएम्स कुर्ची के लिए नहीं लड़ रहे हैं यह जो अंदर गुत्तम गुत्ती चल रही नहीं कपड़ा फाड काम चल रहा है ना वो तो दोनों नेता तो अपने अपने बेटों के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं कि आगे किसको मिलेगा हawi Like लड़ाई इस बात की है कि किसका बेटा मने प्रेश कॉंग्रेश पर कब जा करेएगा है कॉंग्रेश के सिरफ परिवारबाद का पर्चम लहरा सकती है hardly मदब्रदेश का पर्चम लहरा न कॉंग्रेश के बस की बात नहीं है साथियु भाजपा आपके परिवार के वर्तवान आपके बच्चों के भविश्च के लिए काम कर रही है आपका सपना ही मद्ध प्रदेश के मेरे भाईयों बहनों मेरी गारंटी है आपका सपना ही मोदी का संकल्प है इसलिए गरीब से गरीब परिवार को समर्थ बनाना बाजपा सरकार का मिशन है इसलिए बाजपा सरकार गरीब की हर चिंता का समाधान कर रही है गरीब की हर छोटी छोटी जरुरत को पूरा कर रही है जैसे गरीब का बहुत बड़ा सपना होता है कि उसके पास अपना पका गर हो कि जब केंदर में कॉंग्रेस की सरकार थी तो गरीबों के घर बनाने में उसकी कोई दिल्चस्पी नहीं थी ये भाजपा सरकार है जिसने पिछले दस साल में चार करोर से ज्यादा घर गरीबों को बना करके दिये है चार करोड़ घर मंत्र प्रदेश में भी करीब करीब पचास लाग गरीबों को पी-एम आवास योजना के पक्के घर मिले हैं यहां रतलाम में भी गरीबों के लिए नब्बे हजार घर बनाए गए हैं यह लाखों रुपया के घर है और इन मैंसे अधिक तर घरों की रजिस्ट्री बेहनों के नाम पर हुई है और अब हमारा मद्द प्रदेश तो जब भी बेहन याद करो तो मामा याद आही जाता है यहाने यहां की हजारों महिलाएं लगपती बनी हैं उनके नाम पर पहली बार कोई संपत्ती हुई है हमारे शहरों में रहने वाले मद्दमर के लोगों का अपने घर का सपना पूरा हो इसके लिए भी केंद्र सरकार पूरी गंबीरता से काम कर रही है जिसकी अठारा लाक उर्पे की आए है उसे गर खरिंदे पर ब्याज में छूट देने वाली योजना चला ही जा रही है और इस देश में आजादी के इतने सालों के बाद भी मद्दमर के लिए शहरी मद्दमर के लिए किसी सरकार ने योजना नहीं बनाई थी यह मोधी पहला प्रधान मंत्री है जिसने इसकी चिंता इस योधना का लाब लेने वाले मद्यमर के हर परिवार को लाखों रुप्यों की मदद हो रही है मेरे परिवार जनों जब मैं गरीबों की बात करता हूं तो इसमें भी सबसे बड़ी संख्या मेरे दलीत भाई भेन मेरे पीछडे भाई भेहन और मेरे आदिवासी परिवारों की रही है ये भाजपाई है जिसने कोरोना के संक्रिकाल में भी गरीबों को मुप्तराशन देने की योजना बढ़ाई एक वक्त के खाने भी भूख क्या होती है ये गरीबी से निकला व्यक्ती ही मैसूस कर सकता है देश की किसी मा को किसी पीता को अपने बच्चे को भूखा ना देखना पड़े आज मोदी इसकी घरंटी बन गया है प्रदान मंत्री गरीब पल्यान अन्योजना के तहत देश में पिछले तीन साल से गरीबों को मुप्तराशन दिया जा रहा है मुप्तराशन से जुड़ा एक और निश्णा है और मोदी तो गरीबी से निकला है ना तो उसे मालुम है और मेरा एक और निणा है मेरा और एक निश्चे है वैसे तो यह योजना एक महिने के बाद उसका समय पुरा हो रहा है असी करोड गरीबों को मुप्तराशन देने वाली योजना डिसम्बर में पूरी हो रही है लेकिन मोदी का निश्चे है आने वाले पांच साल के लिए इसको बढ़ाया जाएगा आने वाले पांच साल तक असी करोड मेरे देश वासियों का चूला जलता रहे ये मोदी की गारंटी है अर अब ये योजना पांच साल के लिए आगे बढ़ेगी गरीबों को राशन मुप्त में मिलता रहेगा उससे जो पैसे बचेंगे जीवन की और आवश्यक्ताओं के लिए मेरा गरीब लगाएगा देश के हर गरीब को हर माता बहन को मोदी जब गारंटी देता है न तो गारंटी पूरी करने की गारंटी भी साथ अग्या आता है सात्यों भाजपा की डबल इंजिन सरकार की हर योजना के मूल में माता बहने और बेटियां सौचालाई के भाव में गैस कनेक्शन के भाव में बिजली और पानी के भाव में सबसे अधिक परिशानी अगर किसे को होती है तो परिवार में हमारी माता हो बेनों बेटियों को होती थे उजवला योजना के कारण आदिवासी परिवारों की दलित पिछले परिवारों की करोर बेनों के धुँए से मुक्ति मिली है और आपको कुछी दिन पहले रक्षा बंदन पर एक और खुशन कपरी मैंने बेजी थी उजवला की लाबारती बेनों के लिए गैस सिलिंडर 500 रुप्या सस्ता कर दिया गया बेनों को पानी के लिए घर से दूर ना जाना पड़े इसका बीड़ा भी आपके इस भाई ने भुटाया है हर गर जलब यान के तहट मद्द प्रदेश के लाखों परिवारों को नर से जल की सुविदा दी जा चुकी है और वो दिन दूर नहीं जब MP के हर घर में पाइप से पानी की सुविदा होगी साथ क्यों डबल इंजिन सरकार का क्या फाइदा होता है इसका एक और उदारना हमारे जंदन खाते है मोदी ने महिलाओं के बैंकों में खाते खुलवाए हर लाब उन बैंकों के खाते में पहुंचे इसकी ववश्ता की यहां मद्द प्रदेश के भाज़बा सरकार ने उन बैंक खातों के मादम से बेहनों बेटी और तक सीदी सहाज़ता पहुंचाई लाली बेहन योजना और लाली लख़ी योजना की प्रसमसा आज पूरे देश में हो रही है गर्भवती माताओं को भी अच्छा पोशक आहार मिले इसके लिए भी प्रदान मत्री मात्रों मंदरा योजरा चल रही है इसके तहद भी मद्द प्रदेश के लाखों बेहनों को सोला सो करोड रुप्य दिये जा चुके है मेरे परिवार जनों माताओं बेहनों के शसक्ति करण की सच्ची कोशिश भाजपार सरकार की सही पहचान है इसलिए भाजपार ने महिलाओं को दी गई अपनी एक एक गारेंटी पुरी की है महिलाओं के लिए विदान सबा और लोग सबा में 33 प्रतिश्रत आरक्षन की मांग पर कॉंग्रेस बरसों तक बैठी रही हमने नारी शक्ति बंदन अधिनियम लाकर महिलाओं की बरसों पुरानी मांग पुरी की कॉंग्रेस तो ऐसी पार्टी है जो एक परिवार से बाहर देखी नहीं सकती इसलिए आदिवासियों के सच्चे ससक्तिकान के लिए भी उसने कभी काम नहीं किया आप याद कीजिए देश की पहली आदिवासि महिला राष्पती जी का कॉंग्रेस ने कितना गंगोर विरोत किया था भाजपा के ही एक पुराने नेता को उनके खिलाब मैदान में उतार कर कॉंग्रेस ने दिखाया कि वो आदिवासि बेटी को रोकने के लिए किस हद तक जा सकती है इसनले पुरे देश का अदिवासि समाज कॉंग्रेस से बहबना राज है कॉंग्रेस को सजा देने के मूड में है मेरे परिवार जुनो अदिवासि हीतों की रक्षा अदिवासि भाइमेनों का कल्या भाजपा की सर्वोच्च प्रात्फिक्ताव में से एक है ये भाजपा है चितने देश की आजादी में आदिवसी समाज की योगदान को राश्ट्री पहचान दी है ये भाजपा सरकार है जिसने भगवान बिर्शा मुंडा के जन्मदीन 15 नवंबर को जन्य जाती गवरोदिवस गोशित किया है कुछ दिन पहले ही हमने राणी दुर्गावती की पांट सो भी जन्मदीन को दुमदाम से मनाया मुझे जबलपूर में उनके भवे समारक का गौण संस्कूर्ति के समारक का सलया न्यास करने का आउसर मिला मैं और शिवराज जी दोनों वहां जाकर के एक बहुत बड़े काम का अरंब किया आज भारत के आदुनिक तम रेल्वे स्ट्रेशन का नाम रानिक कमलापती के नाम पर है आज जन्नायक तंट्या भुल के नाम पर मद्य प्रदेश में अनेक संस्तान है अनेक योजनाय है मेरे परिवार जनों भाजपास सरकार लोकल उत्पादों को देश विदेश तक पहुंचाने के लिए पत्तिबद्द है इसलिए एक जिल्ला एक उत्पात के तहट बन डिस्ट्रिक बन प्रोड़क के तहट रत्लामी सेव को चुना गया है यहां नमकिन क्रस्टर भी स्थापित किया गया है जो नए अउद्योतिक क्रस्टर बन रहे हैं उससे भी छोटे छोटे उद्योगों को बल मिलेगा नए टेक्स्टाइल पार्क से भी अनेक रोजगार बनने वाले भाजपा के सासन में 21 वी सदी का मत प्रदेश अब से लेस हो रहा है रत्लाम से भी कभी आठ लेन का एक्सप्रेस में होकर गुजरेगा पुरानी पीडी ने सोचा भी नहीं होगा लेकिन आज ये सच्चाई बन चुका है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस में की वज़े से एक शेत्र कोटाव और सुरज जैसे सहरों से भी कनेक्ट हो गया है अब यहां उद्योगों के लिए नया गलियारा बनने जा रहा है नया कोरिडर बनने जा रहा है इससे यहां के युवाओं के लिए रोजगार के नये अवसर बनने जा रहे है इसे एक महत्वण व्यापारी केंद्रे के रुपे मालवा की रत्लाम की पहचान और सतक्त होगी मेरे परिवार जनों देश मैसा कोई नहीं है जिसे कॉंग्रेस ने कभी ठगा नहीं है हर चुनाव में कॉंग्रेस कर्ज माफी का जुन जुना लेकर आती रहती है पिछली बार भी उन्होंने यही किया था लेकिन कॉंग्रेस का इतिहास है कि कॉंग्रेस की कर्ज माफी का पाइदा किसानों को नहीं कॉंग्रेस योग को उनके चेले चपाटर को ही मिलता है जबकि बाजबा सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है हम किसानों के हैं छोटे बोड़े खर्चों की जिंता कर रहे हैं पी-अम किसान सम्मान निदी के तहट देश पर के किसानों को दो लाग साथ हजार करोर रुपिये सीधे उनके बैंक खाते में जबा पेजे गए मद्द प्रदेश में तो डबल इंजिन सरकार के कारण किसानों को डबल फाइडा मिल रहा है आज अनाज हो या फिर दलहन तिलान कॉंग्रेस राज की तुलना में भाज़पा सरकार कहीं जादा मात्रा में खरीद कर रही है हाली में गेहूं चनाव और दूसरी फ़सलों के मस्पी में भी बड़ी बड़ोसरी की गई है इसका लाभ भी मद्द प्रदेश के किसानों को होगा किसानों को महंगा यूरिया महंगी खाक ना खरीदने पड़े इसके लिए भी भाज़पा सरकार लगातार काम कर रही है विदेशों में यूरिया की जो बोरी तीन हजार रुपिया की है आज बही बोरी भारत के किसानों को तीन सो रुपिये से भी कम मिलती है इस पर भी भाजबा सरकारं लाको खोण करोड रुपिय खर्च कर रही है मेरे परिवार जानों समाज के हर बर्ग हर क्षेत्र और हर परिवार के हिट में जब ऐसे काम होते हैं तब ही भाजबा सरकार इतना अथिक बरोचा होता है यहां रत्लाम में जो कुछ मैं देख रहा हूं वो भाजपा की प्रतंड विजय का उद्गोष है और साथ क्यों मैं भी 36 गड़ के आ रहा हूं मेरे शब्द लिख लिए 36 गड़ मैं भी भाजपा सरकार बनना ताय है लेकिन भाजपा की ये विजय जिर्फ सीटों तक सिवित नहीं रहनी चाहिए बलकि शत्प्रतिशत बूतों में कमल खिलना चाहिए आप इतने बड़ी संख्या में आए आपके दर्शन का मुझे लाब बिला लेकिन मेरा एक काम आये हैं तो करना पड़ेगा करोगे जो बहार टेंट के बहार लोग बहुत कड़े वो सुन्द रहे हैं मेरी बात जबा हाथ उपार करके बताएए मेरा काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे आप लोग ये वाले टेंट वाले भी करेंगे ये वाले भी करेंगे पक्का करेंगे मैं भरोसा करूँ बाह तो मेरा एक काम करिए यह जो मैं कह रहा हूँ न काम वो छुनावी काम नहीं है करोगे न छुनाओ के लिए नहीं कह रहा हूँ मेरे लिए कह रहा हूँ करोगे पका एक काम करिएगा यहां से घर घर जाएए और हर गर जाकर के कहिए कि मोदी जी रटलाम आये थे मोदी जी ने आपको प्रणाम कहा है इतना कह देंगे मेरा प्रणाम पहुँचा देंगे हर परिवार में जब मेरा प्रणाम पहुँचेगा वो माता वो बुजूर गर के परिवार के बुखिया जब मुझे आशिरवाद देते हैं न तो मेरी काम करने की ताकत अने गुना बढ़ जाती है साथ को आप इतनी बड़ी तादाज में आए यह मोमेंट अब मना रहे मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बारत माता की